जिनमस्कार राजगर वासियो मेरा नाम कृष्णुपाल राठोर है और आप महारो राजगर का यूटूब चैनल देख रहे हैं कई सारी चीजें हो रही है विदान सभा चुनाव अभी गुजरा है और अभी आने वाले समय में लोकसभा चुनाव है तो लोकसभा चुनाव के लिए एक अच्छे केंडिडेट की तलाश में महारो राजगर की टीम निकली है कि राजगर से प्रत्याशी कौन होगा भाई कोई प्रशासनिक अधिकारी यदि कोई कलेक्टर आदमी रहा हो और यदि कोई वह पॉलिटिकल पाइटी जोइन कर ले तो आप क्या कहेंगे सर क पन्ना और सिंग्रोली कलेक्टर रहे हैं कलेक्टर राजगर वासियों और एटीम के पतपर रहें और भी कई प्रशासनिक अधिकारी पतपर रहें इनसे और बातचीत करेंगे लेकिन सबसे पहले तो सर आपका स्वागत है नमस्कार मैं शिवनाराइन सिंग्ग चोवान राजगर का ही रहने वाला हूं तो शिवनाराइन सिंग्ग चलते चलते बातचीत करेंगे पहले तो आप से यही सवाल है कि आप प्रशासनिक पतपर रहे हैं आपने फिर बीजेपी जोइन कल लिए सा रहे था क्यों दबाव प्रशासनिक कारी किया अब 35 साल के प्रशासनिक कारी के बाद मेरे पास है दो विकल्प थे या तो मैं आराम से घर बेढ़ जाता या कोई सामाजी कारी करता वापस चंदसेवा का काम हाथ में लेता प्रशासनिक कारी भी जन सेवा का काम है और मेरे इसाब से जन सेवा के दो ससक्त माध्यम है प्रसासनेकार और राजनिती यदि दोनों कारियों में नियत साफ है तो इससे बहतर कोई काम नहीं है और विचार धारा की दरस्टी से चूंकि मैं भारती जनता पार्टी के निकट हूँ इसलिए मैंने 2019 में भारती जनता पार्टी के सदेश्टा ली जब तक व्यक्ति सेवा में रहता है तब तक सदेश्टा नहीं ले सकता है इसलिए मैंने सेवा निवरत होने के बाद सदेश्टा ली है कालेक्टर आद्वी भारती जनता पार्टी को जोईन करता है यूपक्षी को जोईन क्यों नहीं किया सर आपने अभी तक इसी क्या वज़ा रही कि आप कॉंग्रेस को पसंद नहीं करते हैं जैसा मैंने आपको बताया कि हर व्यक्ति की एक अपनी अपनी विचारदारा है और हिन्दुत की विचारदारा हे इन दो के संग्वाइट की वज़ेश से मैंने भारती जनता पार्टी को जोईन किया है आप ये इंडारेक्ली चलते चलते बात करेंगे सर आप इंडारेक्ली बोल रहे हैं सर कि कॉंग्रेस राष्टवादी नहीं है कि सेंगल से राष्टवादी नहीं है गांधी परिवार का खुन बहा है इस देश के लिए सर आप क्या बात कर रहे हैं मैं किसी पार्टी के है और जिनकी विचारधारा मेरी विचारधा से मिलती है उसी पार्टी को मैंने 2019 में जोइन किया है बाजपा की दो अच्छा ही बता दीजिए मुझे रोजगार का गया हम लोगों का आप एक चुली में आप जो बाता बाते कर रहे हैं आपको पास डेटा नहीं है इस कारिकाल में जो रोजगार दिये हैं उनको आप देखिए इंप्रास्ट्रक्चर आप देखिए 2014 के पहले के इंप्रास्ट्रक्चर देखिए उसके बात के इंप्रास्ट्रक्चर देखिए और आप तो चूंकि राजगड की रहने वाले हैं राजगड में 2014 के पहले क्या हालत थी और पूरा विश्लेशन करेंगे निस्पक्स रूफ से तो मेरे ख्याल से आप भी फ्यान हो जाएंगे तो निस्पक्स ही हूं मैं तो मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि भाजपा गलत है पूरी तरह से गलत है लेकिन कुछ चीजे चुपती है सर इस वर्या से थोड़ा सा दुख होत मैं अच्छा ही पूछता हूं आप बुराई पूछ रहे हैं मैं बुराई बता देता हूं बुराई यह कि ना तो रोजकार दिया बीजेपी ने ना बीजेपी कुछ अच्छा इंफ्रेस्ट्रक्चर राजगर जिले में खड़ा कर पाए जो जो भी चीजे थी हम तो जनम से इम्टो छूबती है कार के विजेपी नहीं कर पाई रोजगार नहीं दे पाई लोगों को लोगों को राजगर के अंदर स्वास्ट की सुईदा नहीं आई सिक्षा के शेत्र में हमारा जीला बावन में नंबर पर है तो बीजेपी वाले लोगों को शरम तो आने चाहिए न थोड़ी बहुत देखिए आपके दो पॉइंट है आपने का कि भारती जनता पार्टी रोजगार नहीं देपाई और भारती जनता पार्टी ने इंप्र उनकी हालत देख लो उनकी दशा देख लो 2003 के बाद की दशा देख लो आप आज राजगण से यहां टक आये हैं वहाँ उस समय में आने में कितना टाइम लगता था और आजकितना लगता था पात मुझे रोडमन लागर जी ने बोली थी यही बात बोली थी रेम तो देम मैं बोलता हूं नितिन गटकरी जी का काम था वो तो आपने क्या किया राजगर के लिए तो जवाब नहीं दे पाये था आपके पास कोई जवाब हो तो देजी जी बिलकुल देखो यह पार्टी ह स्सेम काम करता पार्टी काम करती पार्टी काम करती है तो तो उसका जवाब दिया कि का अच्छा सर शीव सवाल ऊंदियास समाच से लिए संदिया समाच के वोटरों को रिजाने के लिए संदियास माज़ के वोटर इ개를 vem को चिका आजकल लुदू के यह मेरा सोभागी है कि मैं सवागी है कि हो व्यक्ति की समाज में जन्म लेता है उसके हाथ में नहीं रहता है लेकिन कर्म उसके हाथ में रहता है विचारदारा उसके हाथ में रहती है तो मेरा जो विचार है सबका साथ सबका विकास मोधी जी के नकल कर रहा है जो कि मोधी जी हमारी पार्टी के हैं मोधी जी हमारा नेत है तो जो नेता है उनका हम अनुशन करते हैं नेता सिखाता है क्या मोदी जी मीटिंग तो लेते होंगे आप लोगों की बाइद हुए मैं थोड़ा सा पूछना चाहरा था इंटर्वी में मीटिंग तो लेते होंगे कर देखो अच्छी बात हो तो हम कहीं से भी ले सकते जो अच्छी बात जो मैंने बताया सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रियास इसमें गलत क्या है सब का साथ सब का विफवास इसमें गलत क्या पोड़त नहीं हो तो आपको भी फालो करना, आप नागनन अन्त में यह बोला है, इप तो फोलो करता हूं सर विकास हुआ ही नहीं तो केसे फोलो कर लेंगे यह अभी जो वह राजगर से जहां तक चलका है तो क्या भावा में आये रोड से आये ना और रोड की कंडिशन कितनी अच्छी है यह ना नेगेटिविटी आप छोड़ों मैं तो नेगेटिविटी अच्छी पोजिशन में है तो जो हमको सच है उसको स्विकार करना ची इंप्रास्ट्रेक्चर हुआ अर्थात हुआ अच्छा सर एक-दो सवाल और यह की जिसके बेटा-बेटी पाइलेट उड़ा रहे हो मतला हम पाइलेट बन गए हो माफ किजिएगा और हवाई जहां चिलगाडी बोलते हैं उसको तो जिसके बेटा-बेटी चिलगाडी उड़ा रहे हैं हवाई जाज उड़ा रहे हैं उसको क्या जर्वा थे नेता बनने की बढ़े आराम से जिन्दगी जिवो ना क्या मतला मैं माता बच्ची करने से नेता-गयरी और इतना एतना कुछ तो दिया है इश्वर ने अगर आपकी जगा में हो ता भगवान कसम नेतागेरी में नहीं उतरता मैं और वेसे उत्रूंगा भी नहीं देखो क्रश्नपाल जी इसमें कोई शक नहीं है कि मेरे उपर इश्वर की असेम क्रपा है और मैं अपने जीवन से पूरी तरह से संतुष्ठ इश्वर ने मुझे सब कुछ दिया है पर मैंने बताया जब आज मेरे पास अनुभव है और उर्जा है तो अनुभर उर्जा को लेकर मैं घर बेढ़ जाओं यह ठीक नहीं है इसका उप्योग समाज के लिए होना चीए यह बात सही है कि बेटी मेरी पाइलेट है और बहु जिन्द्र की में और के चाहिए सॉन अगे सुनो गीजेशल ने सब समझो दे आप आप अपको तो आपको लेके निवेटना है सारी चीजे मेरे पास है सभ कुछ दिया तो मुझे भी समाज को देना चाहिए और समाज को देना है इसके लिए जैसे मैं आपको बताया प्रसासनिक सेवा ससक्त माध्यम है राजनिती भी ससक्त माध्यम है इसलिए राजनिती का में मैंने भाग लिया है और इसलिए मैं आज भी एक भारती जनता पार्टी का कारी करता कि नाते पार्टी द्वारा जो भी दायतु सोपा जाता है उसका निर् में हैं लोटते हैं लूटते हैं मेने अभी तक यह देखा मेरे जिन्दगी में मैंने यह देखा देखो धाकि रही भावना जेसी प्रभु मूरत में कि तिंते सी मेरे लुटने वाली भावनाति मैंने लूटते हुए देखा लोगों को और मैं तो अभी लोग भी देखते हैं शर में मजागर नहीं कर रहा जो आज सरकार है उसने रोज़गार नहीं दिया जो सभां सार्कार है उसकी वच्छी से अमारे राजगरजी cooler पिछ्डा हूँ सरकार राजगर जी ले का कोई एक नेता बोले कि हमारे लाजगर जीमें बढ़या सम् अस्पताले बढ़या सी dressed हैं तो मैं मैं मुझाग नहीं करना सर में पत्रकार में तो वह सिरे ट्रॉल होता रहता हूं तो यह चीज़े सर बेकाल लगती है थोड़ी बाशन वाजी वाली लगती है जैसे आपने का कि राजनिती लूटने का माद्य में यह आपकी सोच हो सकती है दूसरा हर व्यक्ति एक जिसा नहीं होता है सोचते ही सर हकीकत है मेरी हाथ तुम्हें हकीकत बता रहा और आपको लगे गेंगे ऐसी भी लोग होते हैं अभी क्या पत है आपके पास भाजपा ने क्या पत दे रखा है आपको अभी मेरे पास जो दाइत हुए में मद्द्रदेश भाज्ति जंता पार्टी की जो गोश्ना पत समीती है उसका सदश हूँ और एप्यों का देखा होगा उन्होंने कहा कि जो गोष्णापत्र है मेरे लिए गीता का समाने उसका एक एक वाकि पूरा किये जाएगा करज लेंगे आप लोग आपको उस पर विश्वास करना चाहिए करज लेकर किया रहाएगा सर करज कितने में करज में डूबा हमारा मद्ध्रदेश यह पुझे खुशी होगी कि यह तो आपका सरकारी डेटा है पता नहीं ओफ-लाइन कितना करज लिया होगा को ओनलाइन डेता है तो देखो जो सरकार का सारा सिस्टम है सब ओनलाइन है सब पतर इसमें अंदर की बात कुछ नहीं रहती जो कुछ है चूंकि भारती जनता लोग करना चाहती है और लेकर लोग कल्यान करेंगे आप लोग बात करजे की नहीं है ना आपको पास चूंकि पूरे डेटा नहीं इसलिए आप बता नहीं पार रहे हैं तो अभी चार अजार करोड के नीचे हमारा जो मद्यप्रदे से वो डूबा हुआ है यह भी आखड़ अपका गलत से त्यों आव बता दी कितना करजा रहे आज भाजपा के नेता बताएं के बाजपाने कि इतना क्रजा लहें रखाएं आप घर जाके अपने डेटा को देखो गे तो आपको लगेगा आपने जो डेटा मुझे बताय हो गलत 14 करोड रूपे का मैं करने के लिए उनका एक अपना system है तो यहीं नहीं आल-वर वल्ड जैसे सरकार काम करती है वैसे करती है लेकिन जलन कल्यांकारी जो सरकार है उसका एक उद्देश रहता है कि हमारी जनता का कल्याणों डेमोक्रसी है डेमोक्रसी में अल्टिमेटली टार्गेट हमारी जनता होती है और ये जनता का हिती ही सरकार का उद्देश होगा अब आप रिसर्च पर बड़ा द्यान दे रहा है तो मेरा रिसर्च पर एक सवाल है रिसर्च में मैंने पाया था कि आप भाजपा की जो है वो पेनल में आये थे विछली बार लोकसवा चुन लाँ है कि मजमा तो लेगा है ना रोडमल जी जैसा मैंने आपसे का पार्टी का अपना डेटाबेस होता है और अपना डेटा बेस का विशलेशन करने के बाद ही वह जिसको उप्यूक्त समझती है पार्टी उस कार्यकरता को उसकी उप्योक्ता का नुश्ल जिम्मेदारी देती है तो पार्टी जिस कार्यकर्टा को जो भी जिम्मेदारी देती है वो कार्यकर्टा पूरी तागत से उस्ट इंदे है का निरभहन करता है। व्युक्त प्रसाश्टिक अधिकारी रेचुके हैं आपको तो नस नस से वाकिफ है आप तो 35 साल सर्विस में रचुके जाह तक मैंने सुना है बिल्कुल सही है 35 साल का प्रसासनिक अनवाव है लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें पार्टी जो भी दायतु देती है उसका निर्वन के जाता है तो पार्टी यहां मुझे यहां इसके लिए उप्यूक समझती ह तो उसका भी उस दायत्व का भी निर्भन किया जाएगा बाजपा तो कुछ भी कर सकते हैं जब बोल देदी है कि भाईया पीजे जालाश्ट में मोहन यादा उजे आ जाओ मुख्यमंत्रे आज से सडक से उठा के हीरो बना दूंगा ये तो बाजपा की पोलीसी है तो आप क् पार्टी जनता की आवाज के आदार पर काम करती है राजगर्ण की जनता जिस व्यक्ति को उप्युक्त समझेगी और जिसके लिए वह आवाज देगी और उस जनता की निगाह में जो व्यक्ति उप्युक्त होगा उसकी आवाज भी भारती जनता पार्टी तक जाएगी तो अधिकारी उपर थे नेतागीरी करने के लिए प्रयास कर रहे हैं शीव नारहन सिंग चोवान जी तो राजगरवालों यह कहूंगा कि बढ़ियां आदमी है बीजेपी के लिए आज से अगर देखा जाए तो बढ़ियां है तो बढ़ियां वाला मामला जो है ना सर वो बहुत से बात हुई उसमें आपका मन पलड़ गया यह बात निश्ची थे व्यक्तिगत मन पलड़ता है मुझे पार्टी से कोई लेना नहीं सर पार्टी बढ़िया हो सकते है सब चीजे ठीक है लेकिन व्यक्तिगत मरा जो अनुव हो है व्यक्तिगत आप बढ़िया आदमी लगे अब करना निश्ची रूप से जहां भी मौका मिलेगा उस हैसे सब काम करेंगे अभी करी रहे अभी गोश्टनापत्स समीति Сथिक के का रुप में काम करना था तो पुरी तागत से गोश्टनापत्स समीती honorink किया कितने सदस्त है गोश्णा पत्र समीति में अभी वर्थमान में जो माननी डिप्टी सीम है राजिन शुकला जी उनके साइथ 19 सदस्त है तो उस पूरी टीम ने तैयार किया अच्छा डिप्टी सेम भी गोश्णा पत्र के जो सदस्त है वो बने हैं तो आपकी नजर अब राजगड के उपर है नहीं मेरी वा ने क्या का? चूकि राजगड के रहने वाले हैं और जहां के रहने वाले हैं वहां से लगाव सोभावी के देखो ये बिल्कुल सही है कि जननी जन भूमिस्चा स्वर्ख अदिफ गरियासी जननी और जन भूमि स्वर्ख से भी स्रेष्ट होती है ये स्ववावी है कि जहां कि आप रेनेवाल हैं वहाँ से लगाओ होता है तो ये भी इच्छा होती है कि चूंकि राजगड के लिएन वाले हैं तो राजगड में काम करने का मौका मिले लेकिन चूंकि सरकाई जिवा में रहते हैं तो घ्रए जिला आपको नहीं मिलता वरिश्त पदो पर यदि राजगड के कलेक्टर होते तो बाती अलग थी के साथ पूछा एमें रिशर्ट के साथ आता हुँ पमना वालों सो में पूछा हूँ गरगर में नाम लिया जाता है आपका शीव नारहें सिंग चोहां जैसा कलेक्टर होता है आज भी होते वह आपकी जब विदाई हुई थी सर जब आपको विदा किया जा रहा कि आप में जन सेवा की भावना हो, आपकी नियत अच्छी हो, और इश्वर ने आपको जिस हैसियत में रखा हो, उस हैसियत में पूरी तागत, निश्टाव समारपण से काम करोगे, तो आपको भी संतुष्टी मिलेगी, और जनता को भी निश्वरूप से संतुष्टी मेरे साथ एक था ना, मैंने जो भी काम किया है, सेवा की भाहुना से क्या, ठीटन की ठसक से काम नहीं किया, मैं यससोच था था एक इश्वर के कितनी बड़ी क्रपा है कि मुझे एक पूरी जिले की सेवा करने का मोका मिला, चूंकि उस नियत से किया, लोगे काम हुई, तो तो निश्च्य रुप से लोगों का लगाओं मुझसे था अच्छा माद्य प्रदेश के बड़े नेताओं से बंती ही की नहीं क्योंकि टिकेट में मदद करते हैं वो लोग है यहर दो पोलता है सर यह तो यह तो हमारे जीले के सांसाच्ट जी बहार थी बपार्टी का मीश्ञाइब करथा की शुता साक्या जार हम साब मेरे अंदर कुछ नहीं है देखो इस पार्टी में जो काम सोपता है वो काम कारे करता द्वारा किया जाता है यह कारे करते हैं मानते हैं आप अपने आपको इस चुरूप से इसके लाओर क्या है कि सांसत बन जाएंगे बूल तो नहीं कि अजय को प्रश्चन ही प्यादा नहीं में अब बताया उन जिलो में लोग याद करते हैं तो आप मैरे घरे ले कैसा बूलेंगे मैं कि किसी को नहीं बूलता आप शिव नारायन सिंग जी हमने हर तरह से टेस्टिंग ले लिए आपकी वेसा है आप तो 35 साल तक रहे हर आदमी की टेस्टिंग लेते रहते थे लेकिन मज़ा है आप सब अच्छित करके एक बारात मिलाईएगा और यहाथ मजबूती के साथ क्योंकि भाजपा के बिदान स करें अच्छा काम करें और आप से भी अपक्ष्या है यह नेगेटिवीटी छोड़ें और अच्छा काम करें नेगेटिवीटी नहीं सर चमतーー कर विपक्ष में खड़ा देता हूं यहां पत्रकार का दायित मेरे हिसाब से हैं कि जो वास्थीयुक्ता यह उसको परक्णा और उसके अनुसार सारे तत्ति पब्लिक के सामने लाना धोगता है कि हमारे जिले में आज तक स्वास्त की व्यवस्ता नहीं हो पाई वाष्ट निरंतर प्रक्रिया है विकास एक दिन में नहीं होता और ना विकास एक दिन में समत्त होता ठीक यह भी आप देखिए कि 2003 से लेकर अभी तक 2003 पहले का प्रिदर्श्य आप ने सामने रखे 2003 के बाद का प्रिदर्श्य रखे निश्य रुप से आपको अंतर देखेगा यह बाद बताओ जो अच्छा यहां है वह भी दिखाए धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद सर तो राजगरवाश्य वीडियो को ज्याद ज्याद शेयर कीजिएगा चैनल यह आ अच्छा नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा बहुत बहुत शुक्रिया